हाय एवरीवन, स्वागत है आप सबका एक और नई वीडियो में। Hope everybody is doing good. So आज है सिक्स्थ ऑफ सितंबर, वेडनेसडे का दिन एंड अब मैंने फाइनली अपनी ट्रेड क्लोज कर दी है एंड इसलिए अब मैं वीडियो बना रहा हूँ। सो, आज पहली बार बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग था बिकॉज वेडनेसडे के दिन banknifty में आज एक्सपायरी थी एंड nifty एग्जैक्टली सेम था बिकॉज nifty की एक्सपायरी थर्सडे को होने वाली है, लेकिन banknifty की एक्सपायरी अब वेडनेसडे को होने वाली है, वीकली एक्सपायरी अब थर्सडे को नहीं होने वाली, जिसकी वजह से क्या होगा, जो भी nifty banknifty दोनों को ट्रेड करते हैं उनके लिए एक अच्छी खबर है बिकॉज अब उनको दो दो एक्सपायरी मिलने वाली है। इसी वजह से हो सकता है शायद थोड़ी सी ज्यादा वॉलेटिलिटी थी nifty में। सो चलिए सबसे पहले मैं आपको अपनी ट्रेड दिखा देता हूँ मैंने क्या ट्रेड ली थी। सो ये मेरी पोजीशन है, इसको एक बार मैं रिफ्रेश कर देता हूँ। सो रिफ्रेश करके देखेंगे तो मैंने 19,550 का कॉल ऑप्शन सेल किया था एंड जिसमें मैंने 5585 का प्रॉफिट बुक किया है। सो ये मैंने कितने बजे लिया था, एग्जैक्टली 11:40 पे मैंने अपनी ट्रेड ली थी एंड एग्जैक्टली 250 पे मैंने अपनी ट्रेड क्लोज कर दी। वेल, बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल दिन था आज बिकॉज मार्केट काफ़ी फॉल की एंड उसके बाद एक लेवल से कंटिन्यूसली ऊपर गई है। सो, यहाँ पे अगर आप nifty देखेंगे, वेल मॉर्निंग में मुझे ऐसा लग रहा था कि यहाँ पे मुझे एक लॉन्ग की ट्रेड मिल सकती है एंड अगर मार्केट अपना प्रीवियस जो हाई है वो ब्रेक करती ऊपर की तरफ 100% वहां मैं ट्रेड ले लेता। सो, यहाँ पे अगर आप देखेंगे ना, पहली कैंडल ने बहुत ही ज्यादा अच्छे से एक बहुत अच्छी विक बनाई थी एंड cpr के ऊपर सपोर्ट लिया था एंड प्रीवियस डे के हाई के ऊपर क्लोज किया था। यहाँ से मार्केट कंटिन्यूसली फॉल करती है एंड cpr पे वापस से सपोर्ट लेती है एंड एग्जैक्टली जो फिफ्थ कैंडल है, जो 935 की कैंडल है, उसने अपना प्रीवियस डे हाई ब्रेक किया था एंड रिट्रेसमेंट के बाद मैं 945 वाली कैंडल में वेट कर रहा था कि अगर मार्केट प्रीवियस डे हाई के ऊपर जाती, अपने डेली पिवट के ऊपर क्लोज करती, सो वहां पे मैं डेफिनेटली लॉन्ग की ट्रेड ले लेता। बट आप देखेंगे तो 945 वाली कैंडल इतनी ज्यादा कन्विक्शन नहीं थी, वो डेली पिवट के ऊपर क्लोज नहीं कर पाई। इसी वजह से इस लेवल पे मैंने यहाँ पे लॉन्ग की ट्रेड नहीं ली थी एंड जिन्होंने भी इस लेवल पे ट्रेड लिया है आई एम श्योर उन सभी का स्टॉप लॉस हिट हो गया होगा बिकॉज मार्केट ने प्रीवियस डे हाई ब्रेक किया ऊपर की तरफ, लेकिन उसके बाद मार्केट कंटिन्यूसली फॉल कर गई एंड उन सभी ट्रेडर्स का जिन्होंने एक लॉन्ग की ट्रेड ली होगी उन सभी का एक स्टॉप लॉस हिट हो गया होगा। इसके बाद मेरे पास सिर्फ दो ही ऑप्शन थे जिसमें मैं आज ट्रेड करता, या तो मार्केट जो cpr है उस पर सपोर्ट लेके वापस से ऊपर जाती एंड अपना प्रीवियस डे हाई एंड जो डे हाई है उसको ब्रेक करती ऊपर की तरफ, वहां पे एक लॉन्ग की ट्रेड ली जाती। एंड दूसरा ऑप्शन था कि अगर मार्केट अपना cpr ब्रेक करती है नीचे की तरफ, देन वहां पे मैं एक शॉर्ट की ट्रेड ले सकता हूं। उसके बाद मार्केट ने बहुत ज्यादा पेशेंस टेस्ट की बिकॉज मुझे ऑलमोस्ट ढाई घंटे बाद मुझे ट्रेड मिली, जहां पे मैंने एग्जैक्टली 11:35 की कैंडल के एंड पे ट्रेड ली थी। जो 11:35 वाली कैंडल है उसमें मैंने रनिंग कैंडल में ही अपनी ट्रेड ले ली थी। उसका रीजन ये था बिकॉज मार्केट बार बार अपने cpr से रिजेक्शन दिखा रही थी, उसके बाद 20 EMA भी मेरी कैंडल्स के ऊपर था, इसी वजह से यहाँ पे मैंने अपनी एग्जैक्टली ट्रेड ले ली थी रनिंग कैंडल में। एंड उसके बाद मैं बस वेट कर रहा था, मार्केट अच्छा खासा फॉल की थी बट इवन देन मेरा यहाँ पे टारगेट बुक नहीं हुआ था बिकॉज आप देखेंगे ना cpr के लेवल से मार्केट ऑलमोस्ट 65 पॉइंट्स नीचे फॉल की थी बट यहाँ पे जैसा मैंने बताया है स्ट्रिक्ट वन इस टू टू का रिस्क रिवॉर्ड लेना पड़ेगा। एंड आज वेडनेसडे था एंड यहाँ पे प्रीमियम डीके बिल्कुल भी हुआ ही नहीं। 66 पॉइंट मार्केट फॉल की एंड मुझे पॉइंट्स अराउंड 22 23 के आसपास मिल रहा था, बट मेरा 30 पॉइंट्स का टारगेट रहता है। सो इसी वजह से यहाँ बस मैं वेट कर रहा था पेशेंस के साथ, लेकिन यहाँ से अनफॉर्चुनेटली मार्केट कंटिन्यूसली रिवर्स हो गई, जिसकी वजह से क्या हुआ, जो प्रीमियम मुझे अराउंड 2021 के आसपास भी आ गया था, मुझे 34 के आसपास एग्जिट करना पड़ा बिकॉज मार्केट कंटिन्यूसली रिवर्स हो गई। सो ये हमने ट्यूसडे वाले दिन भी देखा था जहां मैंने ट्रेड ली थी, मार्केट बहुत अच्छा नीचे की तरफ मूव की थी एंड मुझे बहुत अच्छा प्रॉफिट हो रहा था, बट नीचे के लेवल से मार्केट कंटिन्यूसली रिवर्स हो जाती है, जिसकी वजह से वहां पे मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाता है। तो आज होपफुली मेरा यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ, मार्केट अपने सीपीआर के नीचे ही रही, बट एक अच्छा खासा रिवर्सल आ गया, जिसकी वजह से मेरा सारा का सारा प्रॉफिट यहाँ पे इवेपोरेट हो गया था। एंड अभी अगर आप सिचुएशन देखेंगे, मार्केट आप खुद ही देखिए कितनी ज्यादा बड़ी मूव कर रही है ऊपर की तरफ, एंड ये एक ही कैंडल कितने ज्यादा पॉइंट्स की बन गई। सो 50 पॉइंट्स की एक ही कैंडल बन गई, जिसकी वजह से क्या होता है, अब आप देखिए जो मैंने प्रीमियम, जो मैंने प्रीमियम 34 का एग्जिट किया था, जिसमें मेरा स्टॉप लॉस 57 का था, तो ये ऑलमोस्ट 51 52 के आसपास प्रीमियम आ चुका है। इसीलिए मैं बोलता हूं कि 250 पे मैं एग्जिट कर लेता हूं ट्रेड। बहुत सारे लोग हैं जो मेरे से पूछते हैं कि मैं क्यों एग्जैक्टली 250 पे ट्रेड एग्जिट करता हूं। रीजन आपको आई एम श्योर आपको आज समझ आ गया होगा, बिकॉज 3 बजे के बाद मार्केट एकदम पागल सी हो जाती है, पता नहीं कहां कहां मूव करने लग जाती है। सो अब देखिए ऐसी कोई भी ऐसी मेजर न्यूज नहीं है, बट फिर भी पता नहीं nifty को क्या ही हो गया है, इतनी ज्यादा कंटिन्यूसली ऊपर जा रही है, जिसकी वजह से आई एम श्योर अगर मैं डे एंड तक अपनी अपनी पोजीशन होल्ड करता तो यहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाता। सो इसलिए मैं यही प्रेफर करता हूँ कि मैं 3 बजे से पहले पहले अपनी ट्रेड क्लोज कर दूं, जो भी हो प्रॉफिट हो लॉस हो, दैट डजंट रियली मैटर, मैं अपनी ट्रेड क्लोज कर देता हूं ताकि 3 बजे के बाद वाली जो वॉलेटिलिटी है उसमें मैं ना रहूं। सो अब यहाँ पे हमें 2 दिन वॉलेटिलिटी देखने को मिल सकती है, एक वेडनेसडे को, एक थर्सडे को। वेडनेसडे को 3 बजे के बाद nifty banknifty दोनों में वॉलेटिलिटी होगी, बिकॉज banknifty का वीकली एक्सपायरी है। एंड थर्सडे को भी 3 बजे के बाद दोनों में ही हमें वॉलेटिलिटी देखने को मिलेगी, बिकॉज थर्सडे को nifty में वीकली एक्सपायरी है, जिसकी वजह से banknifty में भी थोड़ी वॉलेटिलिटी हो सकती है। सो जो भी आप ट्रेड ले रहे हैं थोड़ा कॉशियस रह के ट्रेड करिए एंड इफ पॉसिबल 3 बजे के पहले पहले एग्जिट कर दीजिए, ताकि ऐसी जो बड़ी बड़ी मूव आती है उससे आप बच जाएं। बिकॉज आप क्लियरली देखेंगे ना अभी इसे ये ऑलमोस्ट 54 का भी आ चुका है एंड इसमें अगर आप 5 मिनट और होल्ड करेंगे देन आप इसका देन आपका इसमें स्टॉप लॉस भी हिट हो सकता है। सो इसलिए ऐसी सिचुएशन में अवॉइड ही करता हूँ। वेल आई होप आपको मेरी ट्रेड समझ आ गई हो। मैंने कल की ट्रेडिंग सेशन में बताया था कि I will just follow my rules and उसके अलावा हमें कुछ नहीं करना है। मैंने ये कल डिस्कस किया था कि हो सकता है कि आज भी मेरा लॉस हिट हो जाता, but it is fine, it is just that मुझे अपने सिर्फ रूल्स फॉलो करने हैं एंड रूल्स के बेसिस पे ही मुझे मालूम है कि एज मेरे फेवर में रहेगा, जिसकी वजह से हमें एक अच्छी ट्रेड मिल सकती है। So that's it about today's trade. उसके साथ साथ मेरा जो 10 Intraday Trading Pattern course है वो ऑलरेडी लाइव है। जो भी एंड्रॉइड यूजर्स है वो harshith bhardwaj ऐप डाउनलोड कर सकते हैं एंड जो भी आईओएस यूजर्स है वो माई इंस्टीट्यूट ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। उसमें एक ओआरजी कोड आता है dmvwwc, उसको डाल के आप मेरे कोर्स का एक्सेस देख सकते हैं एंड अगर आपको कोर्स वर्थ लगता है देन डेफिनेटली उसको आप बाय भी कर सकते हैं।
एक बात की मैं आपको गारंटी दूंगा, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा एंड बहुत ज्यादा मजा आएगा। So that's it about the video today and let's meet in the next video then.